कैसे हैं आप सब बच्चों मैं आपको पता है कितना ज़्यादा CS को प्रमोट करता हूँ 12th के बच्चे हो 11th के बच्चे हो मैं सब को convince करता हूँ कि आप CS कीजिए कि definitely मेरा इस कोर्स में अकेन है और मैं मानता हूँ कि मुझे life में जो भी मिला इस कोर्स के कारण मिला है लेकिन अब मैं आपको instead of company secretaries of India के कुछ लोगों की शर्मनाख हरकत बताऊंगा definitely यह हरकत हमें जगजोर करके रख देती है रीजन यह है कि बच्चो मेरी student है रुचा मर्दा रुचा मर्दा ने CS executive का जो group 2 है group 2 में उसका result ऐसा था कि उसको securities में 32 थे, securities में she was failed accounts में उसको 66 थे और IGL में 64 और 65 थे तो उसने June 2019 का examination form भरा और उसने जब examination form भरा 22nd of February को जब उसने examination form भरा उसने सुनिये का ध्यान से उसने exemption claim किया किस में accounts में और IGL में तो उसने exemption claim कर दिया और उसके बाद से उसने पढ़ाई करनी शुरू कि सब securities के एक subject दूँगी पचास मां क्लेक आओंगी और बढ़िया CS executive clear हो जाएगा मेरा तो इसने तो बहुत अच्छी student है बहुत मेहनती student है उसके बाद उसने पढ़ाई करना start कर दिया 23 माई को बच्चों उसका admit card आया और उसके admit card में ये लिखा हुआ है कि आपको exam किसका देना है accounts का भी देना है और securities का भी देना है ये बंदी tension में आगी इसने सोचा कि यार मैं तो exemption लेके बैटी हूँ मेरे साथ ऐसा क्यूं हो रहा है मैंने तो clearly clearly बच्चों जब आप examination form बढ़ते हैं आप गलती नहीं करते हैं आपको पता है कि वो subject आपको exemption लेना है मैंने इसके उपर पहले भी वीडियो बनाए और सच में ये मेरे मन को जगजोर करके रख देता है कि ऐसा कैसे हो सकता है तो मेरी student ने बार-बार call किया ICSI को पहली बात तो आपको बता है कि इनके जो call होते हैं ये लोग call तो उठाते नहीं है और उठाने के बाद जी response है पहले तो response ही नहीं है फिर सब लोग टालते रहे कि उस department ही हमारे department ही आप उससे बात करो अरे बाबा जिस student का exam है आप उसके साथ ऐसा कर रहे हो रिजल्ट तो अपने ऐसे आते हैं बड़ जिसका exam है आप उसके साथ ऐसा करते हो दूसरी बात वो सब छोड़ दो एक नई story ICSI की तरफ से response आया वो यह था कि साथ मार्च को आपने खुद से login किया खुद से login किया और आपने securities का sorry accounts का exemption आपने खुद से cancel किया यार common sense लगाओ कोई आदमी अपना accounts का subject का exemption करता है मैंने रुचा से बात किया रुचा आपने ऐसा किया था रुचा ने मुझे बता है कि सर मैंने computer touch भी नहीं किया सर मैं तो पढ़ाई के चक्कर में मैं सिर्फ securities law के preparation में लगी हुई हूई ह इसे teacher हमको बहुत दर्द होता है फिर कहा किसी अर्शना सेटी जो ICSI में काम करती है आप उनको mail कीजिए इनको इस बिचारी रुचा ने अपनी पूरी story उनको mail की कोई response नहीं बच्चो कोई response नहीं और आपको ये तो बता दू ये तो रुचा case था last attempt में मेरी एक student थी इसका 12th का mark sheet upload हो गया था लेकिन ICSI ने माना ही नहीं कि उसका mark sheet upload हुआ है उसका registration ही cancel कर दिया तो ये हरकती ये तो खेर मैंने इसके पर video नहीं बनाया है चले ठीक है कि मैंने बोला कि हो जाता है बट ये हद नहीं है यार ICSI चल की हो रही है अपने students की बतल और उनके साथ हम और सच में ये video बनाते बनाते थोड़ा सा मुझे आसू मतलब आसू तो नहीं बट मुझे काफी बुरा लग रहा है कि यार जिस institution को मैं अपनी mother मानता हूं जिस ICSI को मैं हमेशा सम्मान करता हूं आज मैं जो भी हूं ICSI का रहा हूं और मुझे ये सब बूलना पट रहा है ICSI के लिए it's not ICSI बट वहां पे जो लोग बैटे हुए है वो student student को सुनने के तयार नहीं people come और मैं यहां पे मैंने last time भी 2-3 लोगों से बात करने ही कोशिश की बट वो ही बोले हम तो मजबूर हैं कुछ नहीं कर सकते so please please मैं चाहता हूं ये video को हम जादे जादा forward करें मैं भी म मैं चाहता हूं कि हम सब एखटे हों और आवाज उठाएं कम से कम एक share तो करें इस video को thank you so much बच्चो thank you so much and we are with ruchah and let's see अगर नहीं होता तो फिर court अगरे थू हम क्या कर सकते हैं वो देखेंगे लेकिन वो option नहीं है क्योंकि उसका attempt तब तक जा चुका होगा उसकी life के 6 मही नहीं तो वेश हो चुकी होंगे so please ICSI आप सब कुछ हैं आप हमारे भगवान है प्लीज आप रिलीव दीजिए तुरंत उसका जो है exemption वो आप accounts में भी उसका exempt कीजिए क्योंकि उसकी कोई गलती नहीं है और आप कोई भी नए excuse देंगे तो कहां से माना जाएगा thank you so much